जानहेवी कपूर ने जोया अख्तर से इस हर हर फिल्म के लिए मिलाया हाथ हुआ बड़ा खुलासा जानहेवी कपूर इन दिनों अपनी फिल्म रूही अपजा की शूटिंग में काफी व्यस्त है फिल्म रूही अपजा में जानहवी कपूर के साथ राजकुमार राव मुखे भूमिका में दिखाई देने वाले है फिल्म रूही अपजा के आगरा शेड्यूल की शूटिंग हाल ही में खत्म हो गई थी इसके बाद फिल्म के सेट से राजकुमार राव और जानहवी की मस्ती करते हुए तस्वीर सामने आई थी जानहवी कपूर ने फिल्म धड़क से ही बलेवुड में डेव्यू किया था करण जोहर के प्रड़क्शन हाउस से बलेवुड में डेव्यू करने वाली अगाकारा जानवी कपूर लगातार एक से बड़कर एक फिल्में साइन करती जा रही है इन दिनों जानवी कपूर के पास कई फिल्मیں है जिनको लेकर वो लगातार बिजी है जान है वी कपूर की आने वाली फिल्में इस बात पर पकी मोहर लगाती है कि उनका करियर लगातार उंचाया चूता रहेगा हाला कि जाहनवी कपूर नई पीडी की अदाकारा है जो केवल फिल्मों तक ही सीमित नहीं रहना चाहती है जान है वी कपूर को पता है कि डिजिटल माध्यम से उन्हें दुनिया भर के कितने करोड लोगों का प्यार मिल सकता है जिस कारण वो अपने डिजिटल डेब्यू के लिए पूरी तहह से तयार है अगर पिंक अविला की ताजा खबर की मानें तो जाहनवी कपूर बहुत ही जल्द जोया अक्तर के साथ एक होरर फिल्म के लिए हाथ मिलाने वाली है जो डिजिटल स्पेस में रिलीज होगी जोया अक्तर ने इस फिल्म की स्कित तयार कर ली है और जल्द ही वो इसे शुरू भी करने वाली है अलाकि यह फिल्म केवल जोया अक्तर और जाहनवी कपूर की ही नहीं होगी जोया अक्तर, करन जोहर, अनुराग कश्यप और दिबाकर बनर जी ने कुछ समय पहले एक नेटफिलिक्स के लिए लस्ट स्टोरीज नाम की एक फिल्म बनाई थी जिसमें हर डायरेक्टर की अलगलग कहानी दिखी थी खबर के मुताबिक ये चारों डायरेक्टर एक बार फिर से ऐसी ही फिल्म के लिए हाथ मिला रहे है जिसमें ये अपनी अपनी होरर फिल्में पेश करेंगे और इस फिल्म का नाम घोस्ट स्टोरीज होगा जहां जोया अख्तर की फिल्म के लिए जाहनवी कपूर का नाम सामने आ रहा है वहीं बाकी तीनों डायरेटर्स की फिल्मों के लिए कलाकारों का चुनाम नहीं हुआ है जाहनवी कपूर इस समय राजकुमाराव के साथ रूही अपधा की शूटिंग ने काफी व्यस्त है जो की एक हरर कॉमेडी फिल्म है इसके साथ साथ उनके पास करण जहर की तक्त, धर्मा प्रोड कशन की गिंग जनसक से नाम बायोपिक और दोस्ताना दो जैसी फिल्मे है सुनने में यह भी आ रहा है कि करण जहर दियर कॉमरेड के हिंदी रीमेक में भी जाहनवी कपूर को कास्ट करने की सोच रहे है